Hello and good morning to everyone. कैसी चल रही हैं आपकी आने वाले एग्जाम्स की प्रिपरेशंस? pdf का बहुत अच्छा रिस्पांस आ रहा है, आप सब भी pdf की हेल्प से प्रिपरेशन कर सकते हैं। pdf कैसे ग्रैब करनी है, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, वो सभी हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। हर सब्जेक्ट की PLAYLIST है, अगर आपको नहीं मिलती है तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं और अगर प्रिपरेशन को थॉरो करना चाहते हैं तो pdf की हेल्प से भी प्रिपेयर करिए। आप देख सकते हैं MEG 1 से लेकर MEG 11 तक सभी सब्जेक्ट्स की डिटेल्ड pdf है। इवन MEG 11 में मैंने हर नॉवेल की पहले समरी प्रोवाइड की है, डिटेल्स प्रोवाइड की है और उसके बाद ऐसे क्वेश्चन है जो कि आपको बहुत ही आराम से सिर्फ एक pdf से कवर करने से समझ आ जाएंगे। MEG 17, 18 की भी pdf है। MEG 1 से लेकर 11 तक सभी टॉपिक्स की pdf है। pdf कैसे ग्रैब कर सकते हैं, you can connect on this Telegram link. पहला क्वेश्चन हो सकता है बहुत ही कॉमन, सभी टॉपिक से रिलेटेड कॉमन क्वेश्चन। तो मैं एक बार तो सजेस्ट करती हूँ कि अपने सभी नॉवेल्स को ब्रीफ में ज़रूर अंडरस्टैंड करिए, क्योंकि वो कॉमन क्वेश्चन करने में आपको हेल्प मिलेगी, फीचर्स लिखने में हेल्प मिलेगी। You can make a difference between English and American novel also after reading all the novels. तो मेरी pdf में आपको सभी नॉवेल्स की डिटेल्ड समरी तो मिलेगी ही, उसके साथ ही साथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ऐसे क्वेश्चंस विद आंसर्स वो भी मिलेंगे। तो अमेरिकन ड्रीम क्या होता है, अमेरिकन रेनेसांस क्या होता है, इस तरीके के क्वेश्चंस आ सकते हैं। That will be first question. Even there can be a common question about the role of women in twentieth century American novel. तो आप अपने जितने भी आपके सब्जेक्ट में नॉवेल्स हैं, स्पेसिफिकली कलर पर्पल, वहाँ पर विमेन रोल बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जब तक आप नॉवेल्स को नहीं समझेंगे ना, आप कॉमन क्वेश्चन को नहीं अटेम्प्ट कर पाएंगे। ब्लैक फिक्शन से रिलेटेड भी क्वेश्चन आ सकता है। अगर आप pdf ग्रैब नहीं करना चाहते तो at least do watch the playlist of all the videos. अगर PLAYLIST का लिंक आपको नहीं मिलता है, ask me in comment. Last of the Mohicans जो कि आपका फर्स्ट नॉवल है, इससे रिलेटेड किसी भी तरीके का ऐसे क्वेश्चन आ सकता है। And this is the one which I suggest कि थोड़ा सा लाइट रीडिंग भी रखेंगे तो चलेगा इस नॉवल के लिए। कौन कौन से इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको वीडियो में बताती रहूंगी। सिस्टर कैरी को ज़रूर कवर करिए, डिटेल में कवर करिए, इससे किसी भी तरीके के ऐसे क्वेश्चंस आ सकते हैं और बहुत ज़्यादा मुश्किल नॉवल नहीं है। एक नॉर्मल गर्ल की कहानी है जो कि अपने कुछ सपने लेकर एक रूरल एरिया से एक अर्बन एरिया में आती हैं। वो सपने पूरे होते हैं या नहीं होते या क्या होता है वो आपको नॉवल पढ़ने के बाद ही पता चलेगा डिटेल में।
अधूरा प्यार क्या होता है और इंसान किस हद तक जा सकता है उस अधूरे प्यार को पूरा करने के लिए, that you will understand in the novel The Great Gatsby. तो नॉवेल को अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी है गैट्सबी की फील के लिए, डेजी की फील के लिए और हमारे नैरेटर की फील के लिए। नैरेटर अलग हैं, डेजी अलग हैं, गैट्सबी अलग हैं, किस तरीके का नैरेशन है ये भी क्वेश्चन आ सकता है because narrative is different in this novel. Green light का क्या सिंबॉलिज्म है, अमेरिकन ड्रीम की क्या इंपॉर्टेंस दिखाई गई है, सोसाइटी किस तरीके की है, किसी भी तरीके का क्वेश्चन आ सकता है आपको ग्रेट गैट्सबी से। अगर दुनिया बदल रही है लेकिन आप बदलना नहीं चाहते तो आप कैसा फील करेंगे और दुनिया आपके लिए क्या फील करेगी, that is the story of Catcher in the Rye. बहुत कंट्रोवर्शियल भी रही थी जब पब्लिश हुई थी, क्यों रही थी, क्या थी इसकी स्टोरी, क्या था ऐसा जिसने इसे कंट्रोवर्शियल बनाया, वो सब कुछ समझना बहुत ज़रूरी है। चाइल्डहुड को किस तरीके से ये स्टोरी इम्पैक्ट करती है, इनोसेंस कैसे पोर्ट्रे करती है, बिल्डुंग्सरोमान भी कहा जाता है इसे भी। तो that is also a very important novel. Catcher in the Rye very important, Sister Carrie very important, Great Gatsby very important. Floating Opera की आप थोड़ी सी लाइट प्रेपरेशन कर सकते हैं, नो हार्म इन दैट। अगर आपने कोई छः नॉवेल्स अच्छे से प्रिपेयर किए हैं तो बाकी नॉवेल्स को आप थोड़ा सा लाइट रख सकते हैं। और कौन से छः आपको अच्छे से प्रिपेयर करने चाहिए बहुत ही अच्छे से, वही आपको मैं इस वीडियो में बता रही हूँ। हाउस मेड ऑफ डॉन, ये अच्छा नॉवेल है, बहुत ही अच्छा। बिल्डुंग्सरोमान का क्वेश्चन किसी ना किसी फॉर्म में ना एग्जाम में आ ही जाता है। Journey of learning of, uh, central character, इस तरीके का क्वेश्चन आ सकता है। तो जर्नी ऑफ लर्निंग हो या बिल्डुंग्सरोमान हो, does not make a difference. तो हाउस मेड ऑफ डॉन अच्छे से कवर करिए डिटेल में। लाइट इन ऑगस्ट अगेन एक बहुत ही अच्छे से डिटेल में कवर करने लायक नॉवेल। जो क्रिसमस, लेना ग्रोव हमारे सेंट्रल कैरेक्टर हैं और ऑल दो ये कैरेक्टर्स नॉवेल में एक दूसरे से नहीं मिलते हैं, फिर भी किस तरीके से ये नॉवेल्स एक, ये कैरेक्टर्स एक दूसरे से कनेक्टेड हैं और ये कैरेक्टर्स किस तरीके से आइडेंटिटी थीम को दिखाते हैं। And Colour Purple is an essential. Colour Purple को तो डिटेल में हर कैरेक्टर के कैरेक्टराइजेशन के साथ करना बहुत ज़रूरी है, तभी आप इन सभी इश्यूज़ के बारे में या किसी भी थीम के बारे में आंसर कर पाएंगे। और otherwise also you know if you are a literary student तो कलर पर्पल जानना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। ब्लैक फिक्शन की कैटेगरी में भी आता है, किस तरीके से रेशियल, सेक्सुअल और क्लास प्रेजुडिस इस नॉवेल में दिखाया गया है। ये तो बेसिक थीम है, इनके बारे में इंडिविजुअल क्वेश्चन भी आ सकता है, रोल ऑफ वुमेन भी आ सकता है, तो ये तो आप कवर करिए ही करिए। There is, there should not be a second thought about it.
ये वीडियो मैं बना तो रही हूँ December 2024 एग्ज़ाम से थोड़ा ही पहले, लेकिन ऐसा नहीं है कि जो क्वेश्चंस इसमें बताए हैं, जो डिटेल इसमें बताई है वो एक्सपायर हो जाएगी, दैट इज़ फॉर एवर, जब तक कि सिलेबस चेंज नहीं होता है। तो यही सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, आप इनको इन PDFs की हेल्प से प्रिपेयर करिए। pdf नंबर, pdf जो MEG 11 की है 43 पेजेस की बहुत ही डिटेल्ड pdf है और जैसा कि मैंने आपको वीडियो में बताया, दो नॉवेल्स है जिनको आप थोड़ा सा लाइट रख सकते हैं और बाकी सबको अच्छे से प्रिपेयर करिए। अगर मिस कर दिया है तो वापस जाइए और वीडियो में देखिए कि मैंने कब कब क्या क्या बताया था। लाइव बैचेस अभी नहीं चल रहे हैं, प्लीज़ मुझे December के लाइव बैचेस के लिए कंटेक्ट मत करिए अभी, because the answer will be no. It is so difficult to cover for live batches in such a short period. Live batches में बहुत डिटेल में, बहुत आराम से, बहुत अच्छे से डिस्कस करके ही कवर करवाती हूँ सिलेबस को, तो आई एंजॉय दैट। मुझे हड़बड़ी में पढ़ाना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, तो मैं लास्ट मोमेंट पर लाइव बैचेस नहीं लेती हूँ। आप लोग प्रिपरेशन कर सकते हैं इस pdf के थ्रू, जैसे भी आपको कंफर्ट रहेगा, क्योंकि मेरे लिए तो रिस्ट्रिक्शन हो जाएगी ना कि मैं दिन में कुछ पर्टिकुलर और से ज़्यादा नहीं पढ़ा पाती, और भी बैचेस हैं, और भी सब्जेक्ट्स हैं, और भी क्लासेस हैं। लेकिन एक pdf लेकर मान लीजिए कि आपको MEG 11 ही प्रिपेयर करना है, तो एक pdf लेकर कम से कम आप दिन के किसी भी 24 आवर्स में से किसी भी टाइम को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप थॉरली अभी भी पढ़ सकते हैं सेल्फ स्टडी करके, लेकिन मैं अभी लाइव बैचेस कंडक्ट नहीं कर सकती फॉर 2024। हाँ, मेरे जून के बैचेस शुरू हो चुके हैं, कुछ कुछ बैचेस चल रहे हैं। अगर जून एग्जाम के लिए आप अपियर करना चाहते हैं तो ज्वाइन कर सकते हैं मेरे बैचेस। अदरवाइज आई सजेस्ट कि PLAYLIST और pdf की हेल्प से प्रिपेयर करिए। लाइव बैचेस के लिए आपको कांटेक्ट करना है तो click the link given in description. WhatsApp का लिंक है लाइव बैचेस की क्वेरी करने के लिए और टेलीग्राम का लिंक है pdf की क्वेरी करने के लिए। वो मैं डिटेल में लिख दूंगी, अगर फिर भी कुछ भी समझ में नहीं आता है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं।